हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं रुपेश यादव और एडवांस स्पेशल बैच में पिछले क्लास में हम लोगों ने ट्रिग्नोमेट्री को कंप्लीट किया था। तो अब बारी है नए टॉपिक की और नए टॉपिक के रूप में हम लोग शुरू करेंगे height and distance, यानी कि ऊंचाई और दूरी। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि लगभग सारे competitive exams में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए पूरे टॉपिक के कॉन्सेप्ट को बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। Height and distance में इन दो चीज़ों का समझना बहुत ज़रूरी है, उन्नयन कोण और अवनमन कोण। तो आइए दोनों को समझते हैं। उन्नयन कोण को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। क्या होता है गौर से देखिए। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि दो रेखाओं के बीच का जो झुकाव होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कोण बोलते हैं। अब उन्नयन कोण को गौर से समझिएगा। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति का आंख यहाँ पे है, इस पोजीशन पे किसी व्यक्ति का आंख है, तो वह व्यक्ति नेचुरली कैसे देखेगा? सर वह व्यक्ति नेचुरली जो है ना बिल्कुल अपने सामने देखेगा। ठीक है, कोई भी व्यक्ति नेचुरली अपने सामने देखता है, तो जिस व्यक्ति का, जिस किसी व्यक्ति का यहाँ पे आंख होगा वह नेचुरली सामने देखेगा। लेकिन अगर मान लीजिए कि वस्तु इस पोजीशन पे है तो वह क्या करेगा, अपनी नज़रों को इस तरीके से झुका करके यहाँ पे जो वस्तु होगा उसको वह देखेगा। क्या करेगा, अपनी नज़रों को झुका कर, उठा करके देखेगा ना। नज़रों को क्या करेगा, अपनी नज़रों को ऊपर उठा के उस वस्तु को देखना पड़ेगा। नेचुरली यह व्यक्ति यहाँ पे देखता, ठीक है, अपने सामने देखता, लेकिन वस्तु ऊपर होने के वजह से क्या करना पड़ा उसको, अपनी नज़रों को उठा करके देखना पड़ा। तो यहाँ पे जो कोण बनेगा ना, यहाँ पे जो कोण बनेगा यही आपका क्या कहलाएगा, यही आपका कहलाएगा एंगल ऑफ एलिवेशन, यानी कि उन्नयन कोण। कहने का मतलब है कि अगर हम नीचे से ऊपर देखते हैं तो हमारे आंख के द्वारा जो कोण बनाया जाता है वही आपका क्या कहलाता है, उन्नयन कोण कहलाता है। आगे अब हम लोग अवनमन कोण समझते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, अगर मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति का आंख यहाँ पे है तो वह नेचुरली कैसे देखेगा, इस तरीके से सामने देखेगा। लेकिन अगर वस्तु यहाँ पे है तो अब उसे क्या करना पड़ेगा, अपनी नज़रों को झुका करके इस तरीके से इस वस्तु को देखना पड़ेगा। तो ऊपर से नीचे देखने पर जो कोण बनता है ना, यही आपका क्या कहलाता है, यही आपका कहलाता है अवनमन कोण। यानी दो चीज बस यहां से आपको समझना है कि नीचे से ऊपर देखने पर जो कोण बनता है वह कहलाता है उन्नयन कोण, और ऊपर से नीचे देखने पर जो कोण बनता है वह कहलाता है अवनमन कोण। जैसे इसको हम लोग ऐसे भी समझ सकते हैं, मान लीजिए कि आप जो है नीचे है और कोई व्यक्ति छत पे है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस व्यक्ति को, छत पर वाले व्यक्ति को देखने के लिए अपनी नज़रों को ऊपर उठा के देखना पड़ेगा। तो आपके आंख के द्वारा, आपके द्वारा जो कोण बनाया जाएगा वह कहलाएगा उन्नयन कोण। लेकिन जो व्यक्ति छत के ऊपर है उसे नीचे वाले व्यक्ति को देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, नज़रों को झुका के देखना पड़ेगा। तो उस व्यक्ति के द्वारा जो कोण बनाया जाएगा वह आपका क्या कहलाता है, अवनमन कोण कहलाता है। यानी नीचे से ऊपर देखने पर जो कोण बनेगा उन्नयन कोण, और ऊपर से नीचे देखने पर जो कोण बनेगा वह कहलाएगा अवनमन कोण। हालांकि उन्नयन कोण बराबर अवनमन कोण होता है, क्यों होता है देखिएगा। इस रेखा के समानांतर एक रेखा और हम खींच दिए, अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, ज्योमेट्री में एक कॉन्सेप्ट हम लोग को पढ़ना है कि दो समानांतर रेखा को अगर एक तिर्यक छेदी रेखा काटे तो एकांतर कोण बराबर होता है। तो यह कोण जो है ना, इस कोण का एकांतर कोण कहलाएगा और दोनों कोण क्या है, बराबर है। तो यह आपका देख लीजिए, यह तो उन्नयन कोण जैसा है और यह क्या है, आपका अवनमन कोण है। तो यह दोनों क्या है, बराबर है। तो उन्नयन कोण बराबर अवनमन कोण होता है। तो इस वजह से अगर कभी आप उन्नयन को अवनमन गलती से अवनमन समझ बैठे या अवनमन को गलती से उन्नयन समझ बैठे तो इससे आपके क्वेश्चन के आंसर पे कोई फर्क नहीं आएगा, क्योंकि उन्नयन कोण बराबर क्या होता है, अवनमन कोण होता है। तो एक चीज़ आप यहाँ से समझ चुके हैं, उन्नयन कोण और अवनमन कोण। अब चलते हैं हम लोग इसके आगे। आगे देखिएगा, बेसिकली यहाँ पे भी हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल का ही यूज करते हैं। पूरा का पूरा ट्रिग्नोमेट्री आपका राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि समकोण त्रिभुज के ऊपर ही बेस्ड था और height and distance भी आपका इसी ट्रिग्नोमेट्री का ही पार्ट है। तो इसके वजह से यह भी आपका पूरी तरह से राइट एंगल ट्रायंगल पर ही बेस्ड है। और राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में हमने आपको क्या बता रखा है कि कोई भी त्रिभुज समकोण त्रिभुज कब होगा, जब उसका एक कोण 90 डिग्री होगा। जैसे कोई एक कोण 90 डिग्री होगा तभी समकोण त्रिभुज होगा। अब इसका और कुछ पार्ट बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा। जैसे अभी तो आपको पता चल गया कि 90 डिग्री है तो इसके सामने वाला भुजा क्या होगा, कर्ण होगा। और तीनों साइड्स में एक रिलेशन होता है जिसको बहुत अच्छी तरह से हम लोग पढ़ चुके हैं और इसके ऊपर बहुत सारा प्रैक्टिस भी कर चुके हैं। लंब आधार कर्ण 90 डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण होता है, उसके बाद कोई भी जो थीटा लेंगे उसके सामने वाला भुजा लंब होगा और तीसरा जो भुजा बचता है वो क्या होता है, आपका आधार होता है। तो इन चीज़ों को तो हम लोग देख ही चुके देख ही चुके हैं। यहाँ पे थोड़ा सा एंगल को भी हम लोग समझते हैं। जैसे देखिए, यह एंगल तो आपका फिक्स हो गया 90, समकोण त्रिभुज है तो एक एंगल आपको फिक्स मिलेगा 90 डिग्री। अब अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे जो एंगल है अगर वह आपका 45 डिग्री है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, यहाँ वाला एंगल अगर 45 डिग्री है तो इस एंगल के होने की पॉसिबिलिटी सोचिए कि यह एंगल जो है वह कितना डिग्री हो सकता है। तो हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो यह अगर आपका 90 है तो बाकी दोनों मिला के 90 होगा, तभी तो 90 प्लस 90 is equal to एक सौ अस्सी होगा। तो यह अगर आपका फिक्स है 90 तो बाकी का जो दो एंगल होगा ना वह पक्का कॉम्प्लीमेंट्री होगा, यानी पूरक होगा। पूरक कहने का मतलब कि दोनों का सम 90 डिग्री होगा। तो अगर यह 45 डिग्री है तो यह वाला एंगल भी कितना डिग्री होगा, यह वाला एंगल भी आपका 45 डिग्री होगा। यह हम लोग देख रहे हैं केस फर्स्ट, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, केस फर्स्ट देख रहे हैं, जिसमें कितना डिग्री एंगल होने की पॉसिबिलिटी है, 45। तो अगर यहाँ पे एंगल 45 होगा तो यहाँ भी एंगल क्या होगा, 45 होगा। और त्रिभुज में देखिए एक बहुत ही अच्छी चीज होती है कि बराबर कोण के सामने की भुजा बराबर होता है। त्रिभुज में क्या होता है, बराबर कोण के सामने की भुजा बराबर होता है, बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ा होता है और छोटे कोण के सामने की भुजा छोटा होता है। यही कारण है कि 90 डिग्री के सामने वाला जो भुजा होता है वो सबसे बड़ा होता है, क्योंकि त्रिभुज में, समकोण त्रिभुज में जो सबसे बड़ा कोण होगा वो 90 डिग्री होगा, तो सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा सबसे बड़ा होता है। तो ध्यान रखिएगा त्रिभुज में क्या होता है, बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ा छोटे कोण के सामने की भुजा छोटा और बराबर कोण के सामने की भुजा बराबर होता है। तो यहाँ पे देखिए यह वाला जो कोण है 45 है और यह वाला कोण भी क्या है 45 है, मतलब इस दोनों के सामने की भुजा, एक तो यह वाला भुजा और दूसरा यह वाला भुजा, दोनों का माप क्या होगा, दोनों का माप बराबर होगा। तो अगर 45 डिग्री का केस हो उस केस में लंब बराबर क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। हमें कोई भी कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं है। 45 डिग्री के केस में लंब और आधार आपस में क्या होता है, बराबर होता है। तो अगर इसका माप दिया 10 मीटर तो यह भी 10 मीटर, यह 50 मीटर तो यह भी 50 मीटर, यह 100 मीटर तो यह भी 100 मीटर, और लंब और आधार पता चल गया है तो पाइथागोरस थ्योरम लगा करके हम लोग कर्ण भी निकाल सकते हैं। अगला देखिए, दूसरा पॉसिबिलिटी क्या है, ध्यान से समझिएगा। दूसरा पॉसिबिलिटी एक और है। दूसरा पॉसिबिलिटी क्या है, यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल तो आप समझ ही चुके होंगे, पहले भी कई दफ़ा हम लोग कर ही चुके हैं इस चीज़ को। यहाँ पे देखिए यह हो गया हमारा समकोण त्रिभुज, यह वाला तो फिक्स होगा 90 डिग्री। अगर मान लीजिए कि यहाँ वाला जो आपका एंगल है यह अगर 30 डिग्री है, ठीक है, यह एंगल अगर क्वेश्चन में दे रखा है 30 डिग्री, इसका मतलब यह हुआ कि यह वाला जो एंगल होगा वह पक्का कितना डिग्री होगा सर, यह वाला एंगल पक्का 60 डिग्री होगा, ठीक है। यह एंगल क्या होगा, पक्का 60 डिग्री होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, तो यह 90 है तो बाकी यह दोनों मिला के 90 होगा। यह 30 दे रखा है, मतलब यह वाला एंगल कितना होगा 60। कोई एक ही एंगल देगा, एक तो आपका फिक्स है, कोई एक एंगल देगा तो दूसरा एंगल हम लोग पता लग, लगा लेंगे। अब इसका रिलेशन आप ध्यान से समझिए, तीन ही एंगल आपको मिलना है, 45 डिग्री, 30 डिग्री और 60 डिग्री। 45 डिग्री यहाँ देख चुके हैं और यहाँ पे क्या देख रहे हैं 30 और 60। अगर यहाँ 30 होगा तो यहाँ 60 लेंगे और अगर यहाँ 60 होगा तो यहाँ पे क्या होगा, 30 होगा। अब 30 और 60 रहने पर क्या रिलेशन बनता है उसको गौर से देखिएगा। राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है कि 30 डिग्री के सामने वाली जो भी भुजा होगा, ठीक है, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का रूट तीन गुना, यानी 30 डिग्री के सामने वाली भुजा अगर एक होगा तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होगा, रूट तीन होगा। ध्यान से समझिएगा इस रेशियो को, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का रूट तीन गुना 60 डिग्री के सामने वाली भुजा होगा। और हमेशा क्या होगा, बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ा और छोटे कोण के सामने की भुजा छोटा, लेकिन कितना बड़ा होगा, रूट थ्री गुना बड़ा होगा। बड़े कोण के सामने की भुजा कितना बड़ा होगा, रूट थ्री गुना बड़ा होगा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि क्वेश्चन में कभी 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप दे दिया तो हम क्या करेंगे, हम सिर्फ रूट तीन से गुना करेंगे और इससे हमें 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पता चल जाएगा। हमें वहां पे टेन या कॉट लगाने की आवश्यकता नहीं होगी। हालांकि हम बेसिक से भी क्वेश्चन को सोल्व करके बताएंगे, बट इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, इस रेशियो को ध्यान रखिएगा। पहला आपने क्या देखा कि 45 डिग्री के केस में लंब और आधार बराबर होगा। जब क्वेश्चन आपको मिलेगा तो सोल्यूशन करने का आवश्यकता ही नहीं होगा, केवल क्वेश्चन को देखिएगा और सोल्व कर लीजिएगा, ठीक है।
दूसरा आपने क्या देखा कि 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का रूट तीन गुना 60 डिग्री के सामने की भुजा होती है। और इसके साथ एक और चीज यहाँ पे देख लीजिए, और 90 डिग्री के साथ क्या रिलेशन होता है, तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का दो गुना 90 डिग्री के सामने की भुजा होती है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 30 है, इस 30 डिग्री के सामने वाली भुजा अगर एक होगा तो 60 के सामने वाली भुजा कितना हो जाएगा, रूट तीन हो जाएगा। इस एंगल के सामने की भुजा कौन है, गौर से देखिए ना, इस एंगल के सामने की भुजा तो यही है और इस एंगल के सामने की भुजा तो यही है। तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का रूट तीन गुना 60 डिग्री के सामने की भुजा और 30 के सामने वाली भुजा का दो गुना 90 के सामने वाली भुजा होगा। अब इससे क्या होगा कि अगर इस वाले भुजा का माप दिया है तो उसमें रूट तीन से गुना करेंगे तो इस भुजा का माप निकल जाएगा, और अगर 30 डिग्री वाले सामने वाली भुजा का मान दिया है तो दो से गुना करेंगे तो यहाँ से 90 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा। तो यह रेशियो बहुत ज़्यादा यूज हम लोग करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा इसका उपयोग करेंगे और height and distance को यह बहुत ज़्यादा आपका आसान भी बना देगा। ठीक है, यह जो आपका थ्योरम है, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं रेशियो, यह height and distance को बहुत ज़्यादा आसान बनाने वाला है, इसलिए फिर से इस चीज़ को हम लोग समझेंगे। देखिए अभी आपने क्या देखा कि सर 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का रूट तीन गुना 60 डिग्री के सामने वाली भुजा होगा और बस दो गुना नब्बे के सामने की भुजा होगा। अगर हम आपसे कहें कि किसी त्रिभुज में 30 डिग्री के सामने वाली जो भुजा है ना, उसका माप है 8 मीटर, तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप क्या होगा, रूट तीन गुना होता है तो आठ रूट तीन मीटर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होना है। अगर हम आपसे कहें कि 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है 5 मीटर, तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप कितना हो जाएगा, पाँच रूट तीन मीटर, कोई परेशानी नहीं। अगर आपसे हम कहें कि 30 डिग्री वाले 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है आपका 18 मीटर, तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप क्या होगा, 18 रूट तीन होगा, कोई दिक्कत नहीं होना है। और 30 के सामने वाली भुजा का दो गुना यानी 8 है तो 16 90 डिग्री के सामने की भुजा, 5 है तो 10 90 डिग्री के सामने वाली भुजा, 18 है तो 36। ठीक है, मेन आपको 30 और 60 के रिलेशन को ही समझना पड़ेगा। हमेशा 60 डिग्री के सामने वाली भुजा बड़ा होगा 30 डिग्री के सामने वाली से। अब एक चीज और समझिए, इन केस की 60 डिग्री के सामने की भुजा दे दिया हो, ठीक है, और तब आपसे 30 डिग्री के सामने वाली भुजा पूछ दे, तब हम लोग क्या करेंगे, इसी रेशियो का उपयोग करेंगे। 30 से 60 में जाना होता था तो रूट तीन से गुना करते थे, तो अगर 60 से 30 में आना होगा तो रूट तीन से भाग करेंगे, रिवर्स कर देंगे। 30 से 60 में जाने के लिए हम रूट तीन से गुना करते थे, तो 60 डिग्री से 30 डिग्री में आने के लिए हम रूट तीन से भाग करेंगे। बड़का में यानी 60 डिग्री में जाना होगा तो गुना, और छोटका में जाना होगा, छोटा वैल्यू निकालना है, छोटका में जाना होगा तो भाग करेंगे। जैसे मान लीजिए कि अगर इस बार क्वेश्चन में ना दे दिया है 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 7 मीटर, तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप सात रूट तीन तो नहीं होगा, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि 30 के सामने वाली भुजा का माप 60 के सामने वाली भुजा से तो बड़ा नहीं होगा।
तो इसका मतलब है कि क्या हो जाएगा, इसका मतलब है कि यह हो जाएगा आपका सात बट्टा कितना, सात बट्टा रूट तीन। यानी साठ डिग्री के सामने वाली भुजा का माप अगर पता हो, उसमें रूट तीन से भाग करेंगे तो तीस डिग्री के सामने की भुजा निकलेगा। अगर साठ डिग्री के सामने की भुजा है आठ, तो तीस डिग्री के सामने की भुजा क्या होगा, आठ बट्टा रूट तीन हो जाएगा। अगर साठ डिग्री के सामने की भुजा है ग्यारह, तो तीस डिग्री के सामने की भुजा का माप क्या होगा, ग्यारह रूट तीन हो जाएगा। और तीस का जैसे ही पता चला दो गुना करेंगे तो नब्बे डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा। इन कॉन्सेप्ट को आप बहुत ही ध्यान से समझिएगा, ठीक है। चलिए एक चीज और यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे। जैसे अगर हम आपसे कहें कि अगर हम पंद्रह में, बार बार इस तरह का कैलकुलेशन आपके सामने आ जाएगा, पंद्रह में अगर हम रूट तीन से भाग करेंगे तो वैल्यू क्या आएगा, तो क्या हम पंद्रह में रूट तीन से भाग कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि पंद्रह के लिए देखिए हम लिख सकते हैं पाँच गुना रूट तीन गुना रूट तीन, पाँच में रूट तीन गुना रूट तीन से गुना करते हैं मतलब पंद्रह से गुना कर, सॉरी तीन से गुना कर रहे हैं, और पाँच में तीन से गुना करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। तो पंद्रह के लिए हम पाँच गुना रूट तीन गुना रूट तीन लिख सकते हैं, ठीक है। तो पंद्रह का वैल्यू यहाँ पे आ गया, और नीचे क्या है आपका, नीचे रूट तीन है। अब काट लीजिए, काटिए जरा सा, रूट तीन से आपका रूट तीन कैंसिल हो गया, क्या बचा, पाँच गुना रूट तीन बचा, यानी पंद्रह बट्टा रूट तीन का वैल्यू क्या होगा, पाँच बट्टा रूट तीन हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह बट्टा रूट तीन का वैल्यू क्या होगा, पाँच बट्टा रूट तीन। कई बार हम यहाँ पे आके अटक जाते हैं, इसके आगे का कैलकुलेशन नहीं कर पाते हैं। हमें लगता है कि पंद्रह में हम रूट तीन से भाग नहीं कर सकते हैं, जबकि पंद्रह में हम रूट तीन से भाग कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ भी तीन है वहाँ पे दो रूट तीन होगा और एक रूट तीन से एक रूट तीन कैंसिल होगा, एक रूट तीन बच जाएगा। तो पंद्रह के लिए हम क्या लिख सकते हैं, पाँच रूट तीन। अच्छा, इसी तरह से आप बताइए कि इक्कीस बट्टा रूट तीन बराबर क्या लिख सकते हैं? सर इक्कीस बट्टा रूट तीन बराबर हम लिख सकते हैं सात रूट तीन, क्योंकि यहाँ रूट तीन एक बार और होता उससे वह कैंसिल हो जाता तो हमारे पास सात रूट तीन ही बचता। अगर हम आपसे कहें कि 18 में अगर हम रूट तीन से भाग करेंगे तो क्या वैल्यू आ जाएगा? सर अगर हम 18 में रूट तीन से भाग करें ना तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगा छः रूट तीन। क्या वैल्यू आ जाएगा? हमारे पास वैल्यू आ जाएगा छः रूट तीन, ठीक है। अब एक सिंपल सा क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर हम आपसे कहें कि किसी त्रिभुज में 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है 30, ठीक है, तो आपको बताना है कि 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप क्या होगा। तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पता है, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकालना है, तो हम क्या करेंगे, रूट तीन से भाग करेंगे। तो हम 30 में भाग करेंगे रूट तीन से, और 30 में जब रूट तीन से आप भाग करिएगा तो क्या वैल्यू आ जाएगा आपका, दस रूट तीन। यही तो वैल्यू आएगा, क्योंकि 30 के लिए क्या लिखेंगे, दस गुना रूट तीन गुना रूट तीन, एक रूट तीन से एक रूट तीन कैंसिल, क्या बचेगा हमारे पास, दस रूट तीन बचेगा, ठीक है।
चलिए, तो इतना कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो, हो चुका है। 45 के केस में लंब और आधार बराबर होगा। अगर यहाँ 30 होगा तो यहाँ 60 होगा, अगर यहाँ 60 होगा तो यहाँ पे क्या होगा, फिक्स है यह सब, यहाँ पे आपका 30 होगा। अगर 30, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पता है तो रूट तीन से गुना करेंगे तो 60 के सामने का माप निकल जाएगा, और 30 के सामने वाली भुजा का दो गुना 90 के सामने वाली भुजा का माप होगा। अगर 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पता है तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकालने के लिए हम क्या करेंगे, रूट तीन से भाग करेंगे। ठीक है, बस इतना कॉन्सेप्ट। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन के ऊपर, बाकी जो कॉन्सेप्ट है वह क्वेश्चन के माध्यम से क्लियर करेंगे। ठीक है, चलिए अभी जो भी हम लोग क्वेश्चन करेंगे उसमें एक ही एंगल आपको मिलेगा। ओके, चलिए बोला है 125 मीटर ऊंचे टावर से एक कार का अवनमन कोण 45 डिग्री है, तो वह कार टावर से कितना दूर है। 125 मीटर ऊंचे टावर से, देखिएगा यह आपका टावर हो गया, कितना ऊंचा है, ऊंचा है आपका, इसका ऊंचाई है 125 मीटर। ठीक है, अब यहां से बोला है कि एक कार का अवनमन कोण 45 डिग्री, तो अवनमन कोण 45 डिग्री कब होगा, बिल्कुल सामने अगर कार होगा तब तो अवनमन कोण 45 डिग्री नहीं होगा, 45 डिग्री तो दूर होना चाहिए। इसका मतलब कि कार जो है वह इस पॉइंट पे होगा। ठीक है, हम मान लेते हैं कि यहाँ पे कार है आपका और इसका जो अवनमन कोण है वह कितना डिग्री है, 45 डिग्री। हमने आपसे कहा था कि उन्नयन कोण बोले या अवनमन कोण बोले, दोनों बराबर होता है, तो एक कोण अगर केवल दे तो कोण आप यहीं पे बनाइएगा। ठीक है, कोण आपको कहाँ पे बनाना है, यहीं पे बनाना है। एक तो आपका फिक्स होता है या 90 डिग्री, तो एंगल आपको हमेशा यहीं पे बनाना है। फिर से देखिए क्वेश्चन क्या है, 125 मीटर ऊंचे टावर से, यानी यहां से इस पॉइंट से एक कार का, कार इस पोजीशन पे है, इसका जो अवनमन कोण है, इसका मतलब व्यक्ति यहाँ पे है और नीचे जो कार है उसको देखा है, कितने डिग्री के कोण पे, 45 डिग्री के कोण पे। तो बोला है कि वह वह कार जो है वह टावर से कितना दूर है, हमें टावर से दूरी, तो टावर यहीं पे है ना, जमीन पे तो यहीं से खड़ा है, मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमें इस क्वेश्चन में बताना है। अब एक चीज आप ध्यान से देखिए, यह 90 है, यह 45 है, तो यह वाला एंगल भी क्या होगा, 45 डिग्री होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, समकोण त्रिभुज है तो बाकी का दो एंगल 90 डिग्री को छोड़ के बाकी का जो दो एंगल होगा उसका भी सम 90 होगा, तो यह 45 है तो यह भी फिक्स 45। अब त्रिभुज में क्या है, बराबर कोण के सामने की भुजा बराबर, तो देखिए यह भी 45 डिग्री, यह भी 45 डिग्री, तो इसके सामने वाली भुजा का माप 125, तो इसके सामने वाली भुजा का माप भी कितना होगा, 125 होगा। तो हमें यही इस क्वेश्चन में बताना था कि टावर से उस कार की दूरी कितनी, आंसर हमारा हो जाएगा इस क्वेश्चन का कितना मीटर, 125 मीटर। ठीक है, क्या होगा आंसर हमारा, 125 मीटर हो जाएगा। ठीक है, हम चाहे तो यहाँ पे लगा सकते थे tan थीटा बराबर, तो थीटा का वैल्यू कितना है 45 डिग्री, तो tan 45 डिग्री बराबर, अच्छा tan थीटा बराबर क्या होता है, लंब बट्टा आधार, तो लंब कितना है, लंब आपका 125 है और आधार कितना है, आधार तो हमें निकालना है तो इसको हम x मान लेंगे। tan 45 का वैल्यू क्या होता है, एक, तो एक बराबर 125 बट्टा एक्स हो जाएगा। अब यहाँ से x का वैल्यू निकालिए कितना हो जाएगा, x का वैल्यू आपका 125 मीटर ही आया।
तो कहने का यह मतलब है कि हम टेन थीटा कॉट थीटा भी लगा सकते थे। टेन थीटा कॉट थीटा क्यों लगाते हैं? क्योंकि हमें इन दोनों में रिलेशन चाहिए होगा, ठीक है, इन दोनों में रिलेशन चाहिए, लंब और आधार में इसलिए टेन लगाते हैं। लंब और आधार में रिलेशन चाहिए तो कॉट लगाएंगे। जब हमें लंब और कर्ण में रिलेशन चाहिए उस समय हम साइन लगाएंगे। आधार और कर्ण में रिलेशन चाहिए उस समय हम क्या लगाएंगे? आधार और कर्ण में उस समय हम कॉस लगाएंगे, ठीक है। तो यह डिपेंड करता है कि किसका मान दिया है और किसका मान निकालना है, उसके आधार पर हम लोग टेन और कॉट या फिर साइन कॉस का उपयोग करते हैं। जनरली हम लोग टेन और कॉट का ही उपयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। बोला है 200 मीटर ऊंची मीनार के शीर्ष से एक बिंदु का अवनमन कोण 45 डिग्री है। फिर से सेम क्वेश्चन हो गया, 200 मीटर ऊंची एक मीनार के शीर्ष से, तो यह मीनार का शीर्ष है जो कितना मीटर ऊंचा है? 200 मीटर ऊंचा है। यहां से किसी बिंदु का अवनमन कोण 45 डिग्री, यहाँ पे कोई बिंदु होगा जिसका अवनमन कोण कितना डिग्री है? 45 डिग्री है। अच्छा देखिए 45 डिग्री है तो बिल्कुल सामने तो नहीं होगा, सामने तो 90 डिग्री होगा, जितना दूर ले जाएंगे एंगल छोटा होता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम मान लिए। अब आगे देखिए यहाँ पे एंगल कितना बोल रखा है, यहाँ पे एंगल बोल रखा है 45 डिग्री। अच्छा एक चीज़ बताइए जरा सा, यह तो फिक्स है 90 डिग्री या 45 है तो यह वाला एंगल भी कितना होगा? यह वाला एंगल भी 45 होगा, और बराबर कोण के सामने की भुजा बराबर, तो यह 45 है और यह भी 45, तो इसके सामने की भुजा 200, तो इसके सामने की भुजा भी क्या होगा? 200 मीटर। तो इसका माप भी आपका हो जाएगा 200 मीटर। हमें इस क्वेश्चन में बताना है मीनार से इस बिंदु की दूरी, बिंदु यहाँ पे है, मीनार यहाँ पे है, इसकी दूरी कितना मीटर है? 200 मीटर। तो विकल्प बी जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आज हम लोग देख रहे हैं। अगला देख लीजिए, अगला क्या है आपका, बोला है एक मीनार का, मीनार का मतलब टावर होता है, का उसकी तली से 100 मीटर की दूरी से उन्नयन कोण 30 डिग्री। एक मीनार का उसकी तली से, तो यहाँ पे हम बना दिए मीनार और यह हो गया तली। तो तली से कितनी दूरी, तली से देखिए मीनार की तली से कितना दूर पर है, एक सौ मीटर। मीनार की तली से 100 मीटर की दूरी पर, यहाँ पे मीनार की तली है, यहाँ पे 100 मीटर की दूरी है। और इस बिंदु का जो अब उन्नयन कोण है, मतलब कि नीचे से ऊपर देखा गया होगा, कितना डिग्री है, उन्नयन कोण यहाँ पे दे रखा है 30 डिग्री, ठीक है। तो हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में, हमें इस क्वेश्चन में बताना है मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई बताना है, ठीक है। मीनार की हमें क्या बताना है, ऊंचाई बताना है। अब देखिएगा यह एंगल अगर आपका 30 है तो यह वाला एंगल फिक्स है 60 डिग्री होगा। और इस क्वेश्चन में क्या है, 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पता है, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकालना है। तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप अगर देकर 60 वाला पूछता तो रूट तीन से गुना करते, लेकिन इस बार 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप दिया है और 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पूछा है तो हम रूट तीन से भाग करेंगे। तो 100 में अगर हम रूट तीन से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, 100 बट्टा रूट तीन हो जाएगा, यानी विकल्प डी जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
देख लीजिए यहाँ पे हमारे पास इस बार क्या है, 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है और 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पूछा है। तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 60 डिग्री के सामने वाली भुजे के भुजा के माप से तो कम होगा ना, तो कम वाला वैल्यू लाना है तो हम रूट तीन से करेंगे भाग, और ज़्यादा वाला वैल्यू निकालना होगा तो हम रूट तीन से करेंगे गुना। चलिए बढ़ते हैं और आगे। अगला देख लीजिए क्वेश्चन क्या है। बोला है एक पेड़ आंधी में टूट गया, उस पेड़ का शीर्ष भूतल से 30 डिग्री के कोण पर टिका हुआ है, उसकी दूरी उसके जड़ से 30 मीटर है, तो पेड़ की ऊंचाई क्या होगी। देखिएगा क्या बोला है, एक पेड़ आंधी में टूट गया। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपका कोई पेड़ है, ठीक है, यह पेड़ है आपका, इसके आगे ऊपर भी कुछ इसका ऊंचाई रहा होगा। अब इस पॉइंट से पेड़ टूट गया, टूटा है तो क्या होगा, इस तरफ गिरेगा, किसी एक तरफ हम गिरा देते हैं, चलिए इसको इस तरफ हम गिरा देते हैं, इस पॉइंट से टूट के यह गिर गया है। अब हुआ यह है कि उस पेड़ का जो शीर्ष है, शीर्ष अब तो यहाँ पे आ जाएगा, शीर्ष इसका, पेड़ का जो शीर्ष था वह ऊपर रहा होगा, लेकिन टूटने के बाद इसका शीर्ष तो जमीन पे आ जाएगा, तो शीर्ष यहाँ पे आ गया है और शीर्ष जो है जमीन के साथ 30 डिग्री के कोण पे टिका हुआ है। यह जो जमीन के साथ कोण बनाया वह कितना डिग्री का कोण बनाया है, यह जमीन के साथ 30 डिग्री का कोण बनाया है, 30 डिग्री के कोण पे यह आपका टिका हुआ है, ठीक है। आगे देखिए, अब बोला है उसके जड़ से 30 मीटर, अच्छा यह जो है ना जड़ यहाँ पे, पेड़ का जड़ यहाँ पे है और शीर्ष अब यहाँ पे है, कितनी दूरी पर जाकर के गिरा है, 30 मीटर की दूरी पर जाकर के गिरा है। तो हमें बताना है पेड़ की ऊंचाई। अगर हम इसको ए बी सी डी से डिनोट करें, यह पॉइंट हमारा ए हो गया, यह बी हो गया और यह अगर सी है, तो पेड़ की ऊंचाई इसमें कौन होगा सर, पेड़ की ऊंचाई ए बी, इसके अलावा ए सी, यह पूरे को जोड़ेंगे तो पेड़ का ऊंचाई निकलेगा ना। तो पेड़ का ऊंचाई वास्तव में क्या होगा, पेड़ का ऊंचाई वास्तव में होगा A B plus A C. A B plus A C क्यों, क्योंकि देखिए यहाँ से तो पेड़ टूटा है और यह टूटा हुआ भाग है, तो दोनों भाग को जोड़ेंगे तभी तो पेड़ का ऊंचाई निकलेगा ना, दोनों भाग को जोड़ेंगे तभी पेड़ का ऊंचाई निकलेगा, तो हमें A B plus A C करना पड़ेगा तभी जाकर के पेड़ का ऊंचाई निकलेगा। फिर से इस क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को देखिएगा, बोला है एक पेड़ आंधी में टूट गया, ठीक है, चलिए इस ऊंचाई से और ऊपर था, टूटा ऐसे गिरा, उस पेड़ का शीर्ष जो है यहाँ पे आ गया है, पहले शीर्ष जो ऊपर था अब यहाँ पे आ गया है, भूतल से 30 डिग्री के कोण पे टिका हुआ है, ठीक है, उसकी दूरी उसके जड़ से, जो शीर्ष है अब यहाँ आ चुका है, इसके जड़ से दूरी कितना मीटर है, 30 मीटर, हमें पेड़ की ऊंचाई बताना है। अब यहाँ पे जो आपका एंगल होगा, ठीक है, यह तो फिक्स है 90, यह वाला एंगल अगर 30 है तो यह पक्का कितना होगा, 60 डिग्री होगा। अब आपके पास देख लीजिए क्या है, 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है, 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है और 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकालना है, तो रूट तीन से भाग, तो 30 में रूट तीन से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, 10 रूट तीन हो जाएगा, यही तो होगा।
देख लीजिए 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 30 है, 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 30 है और हमें 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकालना है तो हम क्या करेंगे, रूट तीन से भाग करेंगे। और जब 30 में आप रूट तीन से भाग करिएगा तो क्या बचेगा आपके पास, 10 रूट तीन बचेगा। तो 10 रूट तीन इसका माप हो गया। अब देखिए 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 10 रूट तीन है तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप क्या होगा, 20 रूट तीन, दोगुना तो होता है, यही तो रेशियो है। 30 60 और 90 का क्या रेशियो है, एक अनुपात रूट तीन अनुपात दो। 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का रूट तीन गुना साठ डिग्री के सामने वाली भुजा और 30 के सामने वाली भुजा का दो गुना नब्बे के सामने वाली भुजा। इस बार क्या है, 60 डिग्री के ही सामने का भुजा दे रखा था तो इसमें रूट तीन से भाग किए तो 30 डिग्री के सामने की भुजा का माप निकला और इसका दोगुना किए तो 90 डिग्री के सामने की भुजा का माप निकला। अब पेड़ का ऊंचाई क्या होगा, दस रूट तीन प्लस बीस रूट तीन, दस रूट तीन में बीस रूट तीन ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका, तीस रूट तीन। तो पेड़ की ऊंचाई आपका हो जाएगा तीस रूट तीन। पेड़ टूट के गिरा है दस रूट तीन मीटर की ऊंचाई से और पेड़ के टूटे हुए भाग का जो ऊंचाई होगा वो आपका कितना हो जाएगा, टूटे हुए भाग का जो लंबाई होगा वो आपका बीस रूट तीन हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो भाषा अलग अलग होता है बट आपका कॉन्सेप्ट सब वही होता है। यहाँ क्वेश्चन में देखिएगा क्या है, बोला किसी पेड़ के छाया की लंबाई 16 मीटर है, पेड़ के छाया की लंबाई। तो सबसे पहले तो ये हम बना दिए पेड़। अच्छा, छाया कहाँ पे बनता है, छाया हमेशा इससे सट के बनता है। जैसे आप देखिएगा कि आपका छाया हमेशा आपके पैर के पास बनेगा, तो छाया हमेशा आपको कहाँ पे बनाना है, यहाँ पे नीचे बनाना है। पेड़ यहाँ पे हो गया या छाया हो गया या टावर हो गया या इसका प्रतिबिंब हो गया। ठीक है, चलिए इसको मिला देते हैं, अल्टीमेटली तो इसे मिलाना ही पड़ेगा। आगे बोला है कि पेड़ के छाया की लंबाई 16 मीटर, मतलब इसका माप दिया है 16 मीटर। हमेशा ध्यान रखिएगा कि छाया जो होगा वह आधार वाला पार्ट ही होगा और जो पेड़ का लंबाई होगा वह ऊंचाई वाला पार्ट होगा। तो छाया 16 मीटर। जब सूर्य का उन्नयन कोण 60 डिग्री, मतलब यहाँ पे जो कोण है वो आपका कितना डिग्री है, यहाँ पे कोण 60 डिग्री, यह फिक्स है आपका 90 डिग्री। ठीक है, यह 60 डिग्री है तो यह कितना होगा, 30 डिग्री होगा, क्योंकि समकोण त्रिभुज में बाकी का जो दो एंगल होता है वह कॉम्प्लीमेंट्री होता है, मीन्स दोनों का योग 90 होता है। यह 60 है तो यह 30 होगा। अब हमारे पास क्या है, पेड़ की ऊंचाई बताना है। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास देखिए 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है और 60 डिग्री के सामने की भुजा का माप निकालना है। तो हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन में रूट तीन से हम गुना करेंगे, यानी कि सोलह रूट तीन मीटर, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। किसी पेड़ के छाया की लंबाई 16 मीटर, जब सूर्य का उन्नयन कोण 60 डिग्री, तो यहाँ पे कोण हमेशा आप यहाँ पे बनाइएगा, जो भी क्वेश्चन में एंगल दे रखा होगा यहाँ पे, तो जब यह 60 है तो यह 30 होगा। अब क्वेश्चन में क्या है, 30 के सामने वाली भुजा का माप पता है, 60 के सामने वाली भुजा का माप निकालना है तो रूट तीन से गुना करेंगे, यही आपका क्या होगा, यही पेड़ की ऊंचाई होगा। तो आंसर हमारा इस क्वेश्चन का विकल्प सी हो जाएगा।
ध्यान से ध्यान से इसको करिएगा, नहीं तो फिर यह भी रिजल्ट आपका आ सकता है सोलह बट्टा रूट तीन। सोलह बट्टा रूट तीन, सोलह बट्टा रूट तीन कब आता? जब क्वेश्चन में ना साठ डिग्री के सामने वाली भुजा का माप देता और तीस डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पूछता। बट क्वेश्चन में क्या है इस बार? तीस डिग्री के सामने वाली भुजा का माप दिया है और साठ वाला पूछा है, बड़ा वाला पूछा है, तो फिर हमें रूट तीन से गुना करना पड़ेगा। छोटा वाला पूछेगा तो हमें रूट तीन से वहां पे भाग करना होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, बोला है एक सीढ़ी 10 मीटर की ऊंचाई पर है। अच्छा देखिए सीढ़ी वाला क्वेश्चन भी आपका पूछा जाता है। सीढ़ी 10 मीटर की ऊंचाई पर एक दीवार से टिकी हुई है। यदि सीढ़ी जमीन के साथ 30 डिग्री का कोण बनाती है तो सीढ़ी के पाद से यानी कि तल से इसकी दूरी क्या होगी। अब देखिए सीढ़ी कैसे लगाएंगे। सबसे पहले तो यह हो गया हमारा दीवार, दीवार तो ऐसे ही होगा। अब यहाँ पे सीढ़ी तो ऐसे ही लगेगा ना, यह आपका सीढ़ी हो गया, ठीक है। सीढ़ी हमेशा हम लोग इसी तरीके से लगाते हैं दीवार पे, यह सीढ़ी हो गया और यहाँ से दीवार से हम लोग सीढ़ी के तल को मिला दिए, ओके। चलिए सीढ़ी लगा दिए। एक सीढ़ी 10 मीटर की ऊंचाई पर दीवार से टिकी हुई है, मतलब दीवार का ऊंचाई दे रखा है 10 मीटर, ठीक है। दीवार का ऊंचाई यहां से लेकर के यहां तक का ऊंचाई 10 मीटर, सीढ़ी का लंबाई नहीं दिया है, दीवार का ऊंचाई दिया है। यदि सीढ़ी जमीन के साथ 30 डिग्री का, देखिए जमीन के साथ कितना डिग्री का कोण बनाया है, यह 30 डिग्री का कोण बनाया है। हमेशा कोण आप यहीं पे डालिएगा, ठीक है। 30 डिग्री का कोण बनाया है तो हमें बताना है सीढ़ी की पाद से दूरी, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की लंबाई, सीढ़ी के पाद से इस दीवार की दूरी कितना होगा, यही हमें इस क्वेश्चन में बताना है। देखिए जो लंब होगा वह दीवार की ऊंचाई होगा, जो कर्ण होगा वह सीढ़ी की लंबाई होगा। अगर इस क्वेश्चन में सीढ़ी की लंबाई पूछता तो हम कर्ण निकालते, लेकिन हमें इस दूरी को बताना है। अब यह एंगल 30 है तो यह वाला कितना होगा, यह वाला 60 होगा कॉम्प्लीमेंट्री होने की वजह से। फिर से देखिए 30 के सामने वाली भुजा का माप पता है तो 60 के सामने वाली भुजा का माप रूट तीन गुना यानी 10 रूट तीन, तो 10 रूट तीन इसकी दूरी होगा। तो आंसर हमारा इस क्वेश्चन का क्या होगा, विकल्प सी। लेकिन देखिए 30 के सामने की भुजा का माप पता है, 90 के सामने की भुजा का माप निकालना होगा तो क्या केवल क्या करेंगे, दो गुना, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का दो गुना 90 डिग्री के सामने की भुजा होता है। तो अगर सीढ़ी का लंबाई पूछता तो 20 मीटर, यह दूरी पूछा है कि सीढ़ी के पाद से इस दीवार की दूरी तो 10 रूट तीन हो जाएगा। सीढ़ी की सीढ़ी की ऊंचाई 20 मीटर, सीढ़ी सीढ़ी की ऊंचाई ध्यान रखिएगा, यह सीढ़ी है इसकी ऊंचाई 20 मीटर और सीढ़ी कितनी ऊंचाई तक गया हुआ है 10 मीटर, या दीवार की ऊंचाई तो 10 मीटर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखिएगा यहाँ पे क्या है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन पीछे एक क्लास में भी हम लोग देखे थे। बोला गया है यहाँ पे कि टेलीग्राफ का एक खंभा तूफान के कारण एक बिंदु पर से टूटता है और उसका शीर्ष धरातल को खंभे के आधार से 20 मीटर दूर धरातल से 30 डिग्री का कोण बनाते हुए स्पर्श करता है, तो खंभे की ऊंचाई क्या होगी। यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कि बोला क्या गया है। जैसे यह एक खंभा है, ठीक है, यह एक खंभा है, टेलीग्राफ का खंभा है या बिजली का खंभा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अब यह किसी बिंदु से टूट गया है, तो मान लेते हैं कि पहले पूरा का पूरा यहाँ तक खंभा था, अब यह वाला जो भाग है वह टूट गया है। तो जब यह भाग टूटेगा तो क्या होगा, यह इस तरीके से गिरेगा, तो टूट के यह गिर गया है, ठीक है। और अब जो इसका शीर्ष पहले ऊपर था, यह वाला जो भाग पहले कहाँ रहा होगा, पहले तो ऊपर रहा होगा, अब कहाँ आ जाएगा, यह जमीन के जमीन पे आ जाएगा, जमीन को स्पर्श करेगा। तो जब यह जमीन को स्पर्श करता है उस वक्त यह धरातल के साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। जमीन के साथ यह कितना डिग्री का कोण बनाया, यह 30 डिग्री का कोण बनाया। और इसका जो शीर्ष है इसके जड़ से कितनी दूरी पर जाके जाकर के गिरा है, 20 मीटर की दूरी पर, खंभे के आधार से 20 मीटर की दूरी पर, ठीक है। यह आपका खंभा का आधार है, बेस है, इससे 20 मीटर की दूरी पर जाकर के इसका शीर्ष गिरा है। हमें बताना है खंभे की ऊंचाई। अच्छा, खंभा का ऊंचाई कौन सा होगा, तो अगर इस पॉइंट को हम लोग ए से, इसको बी से और इसको सी से डिनोट करें तो खंभे की ऊंचाई यहाँ पे होगा आपका A B plus A C. A B plus क्या होगा, A B plus A C, यही आपका खंभा का ऊंचाई होगा, क्योंकि यह भाग तो बिना टूटा हुआ भाग है, ठीक है, और यह भाग है आपका टूटा हुआ भाग। तो खंभा का बिना टूटा हुआ भाग में टूटा हुआ भाग दोनों को जोड़ेंगे तब जाकर के आपका निकलेगा खंभे की ऊंचाई। और यहाँ पे जो भी क्वेश्चन अभी आप देख रहे हो वह सिंगल एंगल वाला है, मतलब इसमें केवल एक एंगल आपको मिलेगा। तो आइए बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व कर सकते हैं। यह वाला पार्ट आपका पक्का कितना डिग्री होगा, 90 डिग्री। अब अगर यह 30 है तो यह पक्का कितना होगा, 60 डिग्री होगा, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल का 90 डिग्री को छोड़ करके बाकी का जो दो कोण बचता है वह कॉम्प्लीमेंट्री होता है, यानी दोनों का सम 90 डिग्री होगा। तो यह अगर 30 है तो यह फिक्स है कितना होगा, 60, और अगर यह 60 होता तो यह फिक्स होता कितना, 30, और अगर यह एंगल 45 होता तो यह फिक्स कितना होता, 45। दूसरी चीज कि अगर आपको यह समझ में नहीं आए कि एंगल हमें कहाँ बनाना है तो एंगल बनाने वाला पॉइंट यहीं पे होता है, यहीं पे आप एंगल बना दीजिएगा। सिंगल अगर एंगल वाला क्वेश्चन हो तो ऐसा ही फिगर बनाइएगा और एंगल आप यहाँ पे बना दीजिएगा। ओके, चलिए अब आइए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। देखिए इस बार क्या है, हमारे पास 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है और हमें 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकालना है। 60 डिग्री के सामने वाली भुजा में अगर हम रूट तीन से भाग करेंगे तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा, यानी 20 बट्टा रूट तीन, यही आपका इस भुजा का माप होगा। 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप कितना है, 20। 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप हमें बताना है तो हम क्या करेंगे, रूट तीन से करेंगे भाग। अगर 30 से 60 में जाना होगा तो रूट तीन से गुना, और 60 से 30 में आना होगा तो रूट तीन से भाग करेंगे, क्योंकि बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ा होता है और छोटे कोण के सामने की भुजा छोटा होता है। तो बड़े कोण के सामने की भुजा दे रखा है, छोटे कोण के सामने की भुजा पूछा है तो हम रूट तीन से करेंगे भाग। अब दूसरा चीज यहाँ पे देखिए, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप जो भी होगा उसका दो गुना 90 के सामने वाली भुजा का, तो 90 के सामने वाली भुजा यही है ना, इसका माप इसका दो गुना, तो 20 रूट तीन का दो गुना कितना हो जाएगा, 40 बट्टा रूट तीन, बीस बट्टा रूट तीन का दो गुना हो जाएगा आपका 40 बट्टा रूट तीन। तो इस भुजा का भी माप निकल गया, इस भुजा का भी माप निकल गया। अगर राइट एंगल ट्रायंगल के हिसाब से देखें तो लंब भी निकल गया और कर्ण भी निकल गया। हमें बताना है पेड़ की ऊंचाई, खंभे की ऊंचाई, तो खंभे की ऊंचाई क्या होगा, ए बी प्लस ए सी। तो बीस बट्टा रूट तीन में हम चालीस बट्टा रूट तीन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ बट्टा रूट तीन आ जाएगा। यही तो आएगा। अगर हम इस वैल्यू को इसके साथ ऐड करें तो 20 बट्टा रूट तीन में अगर हम 40 बट्टा रूट तीन ऐड करेंगे तो 60 बट्टा रूट तीन, और 60 बट्टा रूट तीन को अगर हम काटेंगे तो क्या हो जाएगा, 20 रूट तीन हो जाएगा। इसको हमने कल के क्लास में बताया था। 60 के लिए हम क्या लिख सकते हैं, 20 गुना रूट तीन गुना रूट तीन, एक रूट तीन से एक रूट तीन कैंसिल हो जाएगा, यानी हमारे पास केवल एक रूट तीन बचेगा। तो 20 रूट तीन यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन अक्सर एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे क्या है, बोला है एक गार्ड समुद्र तल से 180 मीटर ऊंची प्रेक्षण मीनार से सूत्र के नाव को देखता है जिसका अवनमन कोण 60 डिग्री है। अब गौर से देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, समुद्र तल से 180 मीटर ऊंची प्रेक्षण मीनार है, यहाँ पे एक मीनार है, मीनार का मतलब होता है टावर, यह समुद्र में लगा हुआ है। ठीक है, अब इस पॉइंट से जो है, इस पॉइंट से एक नाव को देखता है 60 डिग्री के कोण पे। चलिए, तो यह आपका क्या है, यह आपका समुद्र तल है। ठीक है, यह क्या है आपका समुद्र तल है, यहाँ पे कोई नाव है। अब इस नाव को इस पॉइंट से देखा है तो ऊपर से नीचे देखेगा तो अवनमन कोण ही बनेगा। क्या फर्क पड़ता है, कोण चाहे उन्नयन हो या अवनमन हो, हम लोग यहीं पे बनाएंगे। कितना डिग्री के कोण पे देखता है, 60 डिग्री के कोण पे देखता है। ठीक है, और यह जो टावर है इसका ऊंचाई कितना है, 180 मीटर। तो 180 मीटर इस टावर की यानी कि मीनार की ऊंचाई हो गया। कभी-कभी लाइट हाउस भी इसको बोला जाता है, बोल देता है। आगे अब बोला है हम लोगों से, पूछा है कि तदनुसार वह नाव उस प्रेक्षण मीनार से, ठीक है, इस प्रेक्षण मीनार से के पाद तल से कितनी दूरी पर है। तो देखिए इस मीनार का जो पाद तल है वह यहीं पे है और नाव यहाँ पे है, तो इसी दूरी को हमें बताना है। मतलब वास्तव में हमें इस क्वेश्चन में क्या निकालना है, आधार निकालना है। बड़े आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। यह फिक्स आपका कितना डिग्री होगा, 90 डिग्री। इसको देख करके भी पहचान जाएंगे, एक दूसरे के ऊपर दोनों लाइन परपेंडिकुलर है तो 90 डिग्री होगा। यह 60 है तो यह वाला एंगल पक्का कितना होगा, 30 डिग्री होगा। अब इस क्वेश्चन में देखिए कि आपके पास क्या है। सर हमारे पास 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पूछा है, तो हम क्या करेंगे, 180 में रूट तीन से भाग करेंगे और जब आप 180 में रूट तीन से भाग करिएगा तो कितना वैल्यू आ जाएगा, 60 रूट तीन वैल्यू आ जाएगा।
180 में आप भाग करके देख लीजिए कितना से, 180 में रूट तीन से भाग करिए। इसको लिख सकते हैं 60 गुना रूट तीन गुना रूट तीन, एक रूट तीन से एक रूट तीन कैंसिल, यानी क्या बचेगा साठ रूट तीन। तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप पता है, इसी में अगर रूट तीन से भाग कर देंगे तो 30 के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा, और 30 के सामने वाली भुजा का माप यानी आधार निकल जाएगा। और हम लोगों से इस क्वेश्चन में यही पूछा था कि प्रेक्षण मीनार के पाद तल से कितनी दूरी पर है, नाव कितनी दूरी पर हो जाएगा, साठ रूट तीन मीटर की दूरी पर हो जाएगा। अगर हमें इस भुजा का माप निकालना होता तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 60 है, तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप 60 का दो गुना यानी 120 रूट तीन हो जाता। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरीके से आपका थ्योरी के साथ साथ टाइप वन भी कंप्लीट हो गया। ओके, टाइप टू भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग चलते हैं टाइप वन के क्वेश्चन में। गौर से देखिएगा, टाइप वन का पहला क्वेश्चन आपके सामने है और कुल मिला के पांच क्वेश्चन हम लोग करेंगे टाइप वन के अंदर। बोला गया है यहाँ पे कि एक क्षैतिज समतल पर स्थित टावर के शिखर के टावर के पाद से गुजर रही रेखा पर क्रमशः 9 फीट और 16 फीट की दूरी पर दो बिंदुओं से उन्नयन कोण पूरक है। ध्यान दीजिएगा, उन्नयन कोण क्या है, पूरक कोण है। उन्नयन कोण आपका पूरक है। पूरक जिन दो कोणों का योग 90 डिग्री होता है उसको हम लोग पूरक बोलते हैं। तो टावर की ऊंचाई क्या होगी, जहां हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में, टावर की ऊंचाई। ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा और इसके हिसाब से पहले हम लोग फिगर बनाते हैं। एक क्षैतिज समतल पर स्थित टावर, चलिए यह एक टावर है जो कहाँ पे स्थित है, एक क्षैतिज यह आपका टावर है, ठीक है, जो आपका यह टावर है जो कहाँ स्थित है, यह आपका क्षैतिज समतल पे स्थित है, ठीक है। आगे देखिए, अब बोला है कि टावर के शिखर के टावर के पाद से गुजर रही रेखा, टावर के पाद से यह रेखा गुजर रही है, इससे 9 फीट की दूरी पर, इससे कितनी दूरी पर, 9 फीट की दूरी पर, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना हो जाएगा, 9 फीट। और 16 फीट की दूरी पर, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का दूरी कितना हो जाएगा, 16 फीट। इस यहाँ से लेकर के यहाँ तक का दूरी आपका कितना हो गया, 16 फीट। एक बिंदु है 9 फीट की दूरी पर और एक बिंदु है 16 फीट की दूरी पर। दो बिंदुओं से उन्नयन कोण पूरक है। अब इस दो बिंदु से उन्नयन कोण बनाइए। एक उन्नयन कोण आपको बनाना है इस बिंदु से और एक उन्नयन कोण बनाना है इस बिंदु से, और इस दोनों उन्नयन कोण का माप क्या दे रखा है, पूरक। पूरक कहने का मतलब कि अगर इस कोण का माप थीटा हम लेते हैं तो इस कोण का माप आपका हो जाएगा 90 डिग्री माइनस थीटा, ठीक है। इसका माप क्या हो जाएगा, 90 डिग्री माइनस थीटा। अगर एक कोण हम लोग थीटा लेते हैं तो दूसरे कोण का माप आपका कितना हो जाएगा, 90 डिग्री माइनस थीटा होगा, क्योंकि यही दो कोण एक दूसरे का पूरक हो सकता है। जैसे अगर हम आपसे कहें कि 40 डिग्री का पूरक कोण बताइए तो 90 डिग्री माइनस 40 डिग्री कितना हो जाएगा, 50 डिग्री, ठीक है। 90 में से माइनस करने पर पूरक कोण निकल जाता है। 70 डिग्री का पूरक कोण कितना होगा, 90 माइनस 70 यानी कि 20 डिग्री। जिन दो कोणों का योग 90 डिग्री होगा वह पूरक कोण कहलाएगा। तो यह वाला कोण अगर हम थीटा लेंगे तो इस कोण का माप कितना हो जाएगा, 90 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा। उसी तरीके से अगर मान लीजिए कि दोनों में से किसी एक का माप, दोनों में से किसी एक का माप अगर हम अल्फा लेते हैं, मान लीजिए कि इस वाले कोण का माप हम मान लेते हैं अल्फा, तो इस एंगल का माप कितना हो जाएगा, इस एंगल का माप हो जाएगा 90 डिग्री माइनस अल्फा। अभी हम लोग क्या लिए थे यहाँ पे, अभी हम लोग लिए थे थीटा, इसके वजह से इस कोण का माप कितना आ गया था आपका 90 डिग्री माइनस थीटा। ठीक है, तो आइए सबसे पहले बेसिक से इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तीनों पॉइंट का, चारों पॉइंट का नाम दे देते हैं ए, बी, सी और डी। सबसे पहले आप देखिए त्रिभुज ए बी सी में, बेसिक से क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। त्रिभुज ए बी सी में हमें क्या बताना है, इसकी ऊंचाई बताना है, तो इसको हम एच मान लिए। त्रिभुज ए बी सी में देख लीजिए, यहाँ पे क्या है आपका, केवल थीटा है, तो हम लगा देते हैं टेन थीटा। तो टेन थीटा बराबर क्या होगा, टेन थीटा बराबर होता है लंब बट्टा आधार। तो लंब कितना है, लंब है एच, और आधार कितना है, आधार है आपका 9, तो एच बट्टा कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। यह आपका हो गया पहला इक्वेशन। ठीक है, आगे बढ़िए। अब चलिए आप देखिए त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में यहाँ पे आप कॉट लगा दीजिए, कॉट थीटा, थीटा के जगह कितना होगा, थीटा के जगह 90 डिग्री माइनस थीटा होगा, क्योंकि यहाँ पे थीटा का वैल्यू तो यही है। यहाँ पे थीटा का वैल्यू कितना है, 90 डिग्री माइनस थीटा, जो थीटा का वैल्यू होगा वही लगाएंगे, और यहाँ कॉट लगा दिए। तो कॉट थीटा बराबर क्या होता है, कॉट थीटा बराबर होता है आधार बट्टा लंब। तो यहाँ से यहाँ तक इस एंगल के रिस्पेक्ट में चलेंगे तो आधार पूरा यहाँ से यहाँ तक होगा। हम चल रहे हैं त्रिभुज ए बी डी में, तो पूरा इतना आधार, यह लंब और यह कर्ण। तो कॉट थीटा बराबर क्या होगा, आधार बट्टा लंब। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना हो जाएगा, 16 बट्टा लंब कितना हो जाएगा, लंब हो जाएगा आपका एच, तो 16 बट्टा एच इसका वैल्यू आया। यह हो गया इक्वेशन नंबर दो। अब एक चीज हम लोग को भली भांति पता है कि कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है सर, टेन थीटा होता है। तो यह भी किस में कन्वर्ट हो जाएगा, टेन में। तो टेन थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, 16 बट्टा एच। यह हो गया आपका इक्वेशन नंबर दो। अब समीकरण एक और दो दोनों को गौर से देखिए, दोनों जगह किसका वैल्यू है, टेन थीटा का। एच बट्टा नौ, एच बट्टा नौ जो है यह किसका वैल्यू है, टेन थीटा का वैल्यू है। और सोलह बट्टा एच किसका वैल्यू है, सोलह बट्टा एच भी आपका टेन थीटा का वैल्यू है। देख लीजिए यह वैल्यू भी टेन थीटा का और यह वैल्यू भी टेन थीटा का, ताकि दोनों टेन थीटा का वैल्यू है इसलिए आपस में बराबर होगा। आगे देखिए, अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो एच से एच में गुना क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर हो जाएगा, बराबर नौ से सोलह में गुना एक सौ चौवालीस हो जाएगा। एच स्क्वायर का वैल्यू एक सौ चौवालीस, तो एच का वैल्यू क्या होगा, स्क्वायर हटाएंगे रूट होगा, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह हो जाएगा। तो एच का वैल्यू आपका आ गया यहाँ पे बारह। एच का वैल्यू कितना आ गया यहाँ पे, एच का वैल्यू यहाँ पे आपका आ गया बारह, यानी इस क्वेश्चन का आपका आंसर बारह फीट होगा। यह जो टावर है उसका ऊंचाई आपका बारह फीट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान क्या देना है कि जब भी पूरक वाला क्वेश्चन रहे, क्वेश्चन के भाषा को पहचानिए।
जब भी पूरक वाला क्वेश्चन रहे उस केस में देखिए ऊंचाई निकालने के लिए एक छोटा सा Trick हम लोग यूज करेंगे। हमेशा ऊंचाई ही आपसे पूछेगा, क्या Trick यूज करेंगे? रूट अंडर ए बी। इस Trick का उपयोग हम लोगों को करना है ऊंचाई निकालने के लिए, रूट अंडर ए बी। कब? जब उन्नयन कोण या अवनमन कोण पूरक हो, पूरक होने की स्थिति में। तो एच बराबर ए गुने बी, तो ए के जगह जो पहली दूरी है, पहला दूरी कितना है 9 फीट, और बी के जगह दूसरा सोलह गुने नौ एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा 12। यही आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्या फॉर्मूला आपको यूज करना है ऊंचाई निकालने के लिए? एच बराबर रूट अंडर ए बी। तो पूरक वाले क्वेश्चन में आप इसी मेथड का यूज करिएगा और अपने क्वेश्चन का आंसर निकालिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिएगा बिल्कुल सेम ही क्वेश्चन है। किसी टावर के आधार से 36 मीटर और 64 मीटर की दूरी पर उसी रेखा में स्थित दो बिंदुओं से उस टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण परस्पर यहाँ पे दे रखा है, पूरक है। तो इस टावर की ऊंचाई क्या होगी? तो टावर की ऊंचाई निकालने के लिए क्या फॉर्मूला यूज करेंगे? रूट अंडर ए बी। तो ए का वैल्यू देखिएगा यहाँ क्वेश्चन में क्या है, 36 मीटर, और बी का वैल्यू कितना है, 64 मीटर। 36 का वर्गमूल कितना हो जाएगा? 36 का वर्गमूल हो जाएगा 6 और 64 का वर्गमूल 8, छः अठे अड़तालीस, यानी 48 मीटर यही आपका टावर का ऊंचाई हो जाएगा, root under A B. Okay, चलिए अगले क्वेश्चन में आ जाइए। बिल्कुल सेम ही भाषा है। किसी मीनार के शीर्ष से मीनार के आधार से 10 मीटर और 5 मीटर की दूरी पर और इसके साथ उसी सरल रेखा में स्थित दो बिंदुओं से उन्नयन कोण पूरक है। ठीक है, फिर से क्वेश्चन पूरक का आ गया, तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी? रूट अंडर ए बी। तो एच बराबर क्या होगा? Root under A B. A के जगह देखिए वैल्यू कितना है, ए के जगह वैल्यू है आपका 10 और बी के जगह वैल्यू क्या है 5, 10 गुने पाँच पचास, यानी रूट पचास आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हम चाहते तो इसका क्या कर सकते थे, पाँच रूट दो भी लिख सकते थे, चूंकि पचास के लिए पच्चीस गुने दो, पच्चीस का वर्गमूल पाँच, यानी पाँच रूट दो भी आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। ठीक है, यह डिपेंड करता है कि ऑप्शन में किस तरीके से दे रखा है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, रूट अंडर ए बी तो बारह या छत्तीस, छत्तीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, छः मीटर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, सोलह और नौ एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल कितना होगा, बारह मीटर होगा। डाटा सेम है, भाषा सेम है। बोला है दो खंभों के बीच की दूरी एक्स मीटर है। ओके, यदि उन खंभों के शीर्ष के अपने आप अपने सामने वाले खंभे के अधोभाग के साथ बने उन्नयन कोण परस्पर पूरक हो तो एक्स का मान क्या होगा? हमारा आंसर बस यही, पूरक जहां पे भी शब्द आएगा हम लोग अपना आंसर यही करेंगे, रूट अंडर ए बी करेंगे। ओके, चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। हम लोग टाइप वन कंप्लीट कर लिए हैं, टाइप टू कंप्लीट कर लिए हैं, अब चलेंगे टाइप थ्री में। अब टाइप थ्री के पहले क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। अब तक हम लोग केवल एक एंगल वाले क्वेश्चन को सोल्व कर रहे थे टाइप वन में, और टाइप टू में हम लोग सोल्व किए हैं पूरक वाले क्वेश्चन को। टाइप थ्री में आपको दो दो एंगल मिलेगा। देखिए यहाँ पे क्या बोला है, सूरज का उनचास यानी उन्नयन कोण 45 डिग्री से 30 डिग्री हो जाने पर एक मीनार की छाया 60 मीटर ज़्यादा लंबी हो जाती है। मीनार की छाया की लंबाई कितना बढ़ जाता है? 60 मीटर। तदनुसार मीनार की ऊंचाई कितनी होगी? गौर से देखिएगा, इस क्वेश्चन का फिगर हम लोग कैसे बनाएंगे। सूरज का उन्नयन कोण 45 डिग्री से 30 डिग्री हो जाने पर, तो यह हो गया आपका यहाँ तक सूरज का जो है, यह हो गया आपका लंबवत दूरी, ठीक है। और 45 डिग्री से 30 डिग्री हो जाने पर, 45 से कितना हो गया? 45 से 30 डिग्री हो गया। तो 45 डिग्री वाला कहाँ पे होगा? इस पॉइंट पे 45 डिग्री और इस पॉइंट पे हम मान लेते हैं 30 डिग्री। हमेशा ध्यान रखिएगा, बड़ा कोण पहले और छोटा कोण कहाँ बनेगा? छोटा कोण बाद में बनेगा। बड़ा कोण पहले और छोटा कोण बाद में, तो यहाँ जो एंगल होगा वह आपका 45 डिग्री होगा और यहाँ पे जो आपका एंगल होगा ना, यहाँ पे कितना हो जाएगा? 45 डिग्री, और यह कितना हो जाएगा आपका? यह वाला हो जाएगा आपका 30 डिग्री, ठीक है। चलिए 45 डिग्री और 30 डिग्री। हमेशा आपको क्या करना है कि जो बड़ा कोण होगा उसको इसके पास, लंब के पास बनाना है, और जो छोटा कोण होगा जितना दूर जाएगा उतना छोटा कोण, जितना समीप आएगा उतना बड़ा कोण। देखिए बढ़ते हुए आएगा, यहाँ तक आते आते कितना हो जाएगा आपका? 90 डिग्री, और दूर जाएगा तो आपका घटता हुआ जाएगा। ओके, तो जब कुछ समझ में नहीं आए तो बड़ा कोण पहले बना लीजिएगा, छोटा कोण बाद में बना लीजिएगा। आगे देखिए, बोला है कि जब 45 से 30 डिग्री हो जाता है, 45 से कितना हो जाता है? 45 से 30 डिग्री हो जाता है, तो छाया 60 मीटर ज़्यादा लंबी हो जाती है। पहले देख लीजिए छाया यही था ना, छाया की लंबाई पहले यही था, अब इतना ज़्यादा लंबा हो गया। कितना ज़्यादा लंबा हुआ है? 60 मीटर ज़्यादा लंबा हुआ है, ठीक है। तो हमें बताना है मीनार की ऊंचाई। तो इसको हम मान लिए ए, यह पॉइंट हो गया बी, यह पॉइंट हो गया सी, और इस पॉइंट को हम मान लिए डी। छाया हमने आपको बताया था कि हमेशा टावर की ऊंचाई ऐसे लेना है, पेड़ की ऊंचाई ऐसे लेना है, और छाया की लंबाई इस तरीके से, नीचे वाला छाया, यह वाला क्या होगा? ऊंचाई। तो देखिए छाया पहले से पहले छाया की लंबाई यही था, जब 45 डिग्री कोण था उस समय छाया की लंबाई इतना था, जब 30 डिग्री हुआ तो इतना बढ़ गया, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या है कि दोनों एंगल के बीच की दूरी दे रखा है, दोनों एंगल बनाने वाले पॉइंट के बीच की दूरी दे रखा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। और हम लोगों से पूछा है इसका ऊंचाई। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे आपका दो ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल है ए बी सी, गौर से देखिएगा, एक ट्रायंगल क्या है आपका ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल क्या है ए बी डी, यह दो ट्रायंगल है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं, और यह वाला एंगल कितना फिक्स है आपका 90 डिग्री। अब इस त्रिभुज में आइए, त्रिभुज ए बी सी में यह वाला आपका 45 है, तो यह वाला भी पक्का कितना होगा, यह वाला भी पक्का आपका 45 डिग्री होगा। हम लोग चल रहे हैं त्रिभुज ए बी सी में, तो अभी आपको केवल क्या देखना है, अभी आपको केवल त्रिभुज ए बी सी को देखना है और कोई भी ट्रायंगल को आपको नहीं देखना है। अभी हम लोग किस में चल रहे हैं, त्रिभुज ए बी सी में। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, चाहे कोई भी ट्रायंगल हो। तो यह 90 है, यह 45 है, तो यह पक्का कितना होगा 45। और हमने आपको बता रखा है कि 45 डिग्री के केस में लंब और आधार बराबर। तो अगर हम इसको मान लेते हैं x, तो इसका भी माप कितना हो जाएगा x।
लंब और आधार, यह आपका लंब है और यह क्या है, आधार, दोनों का माप बराबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक ट्रायंगल का काम हम लोग कर लिए। अब चलिए दूसरे ट्रायंगल में, दूसरा ट्रायंगल क्या है, त्रिभुज ए बी डी। अब त्रिभुज ए बी डी में आ जाइए। त्रिभुज ए बी डी को गौर से देखिएगा, जो त्रिभुज आपका ए बी डी है, ए बी और डी, पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यानी कि पूरा का पूरा ट्रायंगल है हमारा ए बी डी। इस वाले ट्रायंगल में आइए, यह तो आपका फिक्स है नब्बे डिग्री, यही तीनों कोण होगा ना, एक कोण यह वाला, एक कोण यह वाला और एक कोण यह पूरा। अगर हम त्रिभुज ए बी डी की बात करें तो एक यह वाला एंगल होगा, दूसरा यह एंगल और तीसरा यह एंगल, किसमें, त्रिभुज ए बी डी में। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो यह नब्बे है, यह तीस है, तो इस पूरे कोण का माप कितना होगा, इस पूरे कोण का माप आपका साठ डिग्री होगा। ध्यान रखिएगा, इस पूरे कोण का माप, इस इसका माप नहीं बताना है, इस पूरे का माप कितना होगा, साठ डिग्री। अगर त्रिभुज ए बी डी में चले तो एक कोण तो यह पूरा हो जाएगा, दूसरा यह वाला, तीसरा यह वाला, इसका तो यूज ही नहीं है। अब आगे चलिए, हमें क्या पता है, हमें पता है त्रिभुज ए बी डी में 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप कितना, x। तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा के माप में अगर हम रूट तीन से गुना कर दे, 30 डिग्री के सामने वाली भुजा के माप में अगर हम रूट तीन से गुना कर दे तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा। तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप x है, इसमें हम रूट तीन से गुना कर दें तो यह 60 डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा। तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा कौन है, यह पूरा, तो यहाँ से यहाँ तक का माप कितना हो जाएगा, x plus साठ हो जाएगा। फिर से समझिए इस पॉइंट को, केवल इतना ही हमारा सॉल्यूशन होगा, केवल इतना ही हमारा कैलकुलेशन होगा, लेकिन इस पॉइंट को आपको अच्छी तरह से समझना पड़ेगा। देखिए त्रिभुज ए बी डी में 30 डिग्री के सामने वाली भुजा कितना है, x। अगर हम इसमें 30 डिग्री के सामने वाली भुजा में रूट तीन से गुना कर देंगे तो इसका जो माप होगा वह 60 डिग्री के सामने वाली भुजा के माप के बराबर। तो इसी त्रिभुज में 60 डिग्री के सामने वाली इस इस कोण के सामने वाली भुजा पूरा यहाँ से यहाँ तक, इसका माप कितना है, x plus साठ। तो 30 डिग्री के सामने वाली भुजा में रूट तीन से गुना करेंगे तो 60 डिग्री के सामने वाली भुजा के माप के यह बराबर हो जाएगा। अब सोल्व करिए इसको, देखिएगा यहाँ पे x इधर प्लस में बराबर के इधर लाएंगे तो माइनस में आ जाएगा, तो x माइनस में आ जाएगा, मतलब कुछ इस तरीके से रूट थ्री एक्स माइनस का कितना x बराबर इधर आपका हो जाएगा साठ। अगर इस दोनों में से हम x कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा आपका रूट थ्री माइनस यहाँ पे बचेगा आपका एक बराबर इधर कितना हो जाएगा, इधर आपका हो जाएगा साठ। अब देखिएगा x का माप क्या निकलेगा, x बराबर साठ बट्टा रूट थ्री माइनस वन गुना में है, इधर आएगा तो रूट थ्री माइनस वन कहाँ पे आ जाएगा, भाग में आ जाएगा। अब हमें यहाँ पे इसका करना पड़ेगा परिमेयकरण। परिमेयकरण करिए, परिमेयकरण जब आप करिएगा तो ऊपर में जो वैल्यू है उसको तो वैसे ही लिखना है, और नीचे वाले वैल्यू को अगर नीचे से ऊपर ले जाएंगे तो बीच का साइन चेंज हो जाएगा। ऐसा हमने घातांक और करनी में पढ़ाया था। बट्टा में दोनों के वर्गों का अंतर, रूट तीन का वर्ग तीन और एक का वर्ग एक, तीन और एक में अंतर कितना का, दो का। यह कहलाएगा आपका हर परिमेयकरण।
नीचे वाले वैल्यू को अगर ऊपर ले जाएंगे तो बीच का साइन चेंज हो जाएगा, बट्टा में दोनों के वर्गों का अंतर। अगर हम दो से काटे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीस, तो तीस इंटू रूट थ्री क्या होगा वैल्यू आपका, तीस into root three plus one, तीस into root three plus one, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी विकल्प सी जो है वह आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, देख लीजिए। तो अभी जो मेथड हम लोग सीखे थे उस मेथड के मदद से भी हम लोग इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे हम आपको एक फॉर्मूला और बताएंगे जिसके हेल्प से आप इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। गौर से देखिएगा आप उस फॉर्मूला को भी। यहाँ पे क्वेश्चन तो यही है आपका, जो फॉर्मूला हम लोग देखने वाले हैं उससे उसको भी आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, कहे कि उसके मदद से भी आप इस क्वेश्चन को ना बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इन वैल्यूज़ को पहले हम हटा देते हैं यहाँ से, बाकी चीज़ तो आपका सेम ही रहेगा। ठीक है, चलिए यही आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पे फिगर आपका बना हुआ है। ठीक है, अब हमें क्या बताना था इस क्वेश्चन में, हमें इस क्वेश्चन में बताना है इसकी ऊंचाई। इसकी ऊंचाई को हम लोगों ने क्या माना यहाँ पे, इसकी ऊंचाई को हम यहाँ पे एच मान लेते हैं। ठीक है, अब ध्यान से समझिएगा, कोई दो बिंदु जो कोण बनाने वाला बिंदु है उसके बीच की दूरी अगर दे तो हम उसको डिनोट करेंगे डी से। इसको हम किससे डिनोट करेंगे, इसको हम डिनोट करेंगे डी से। और जो टावर है, जो पेड़ है, उसकी ऊंचाई को हम लोग डिनोट करेंगे एच से। ध्यान से समझिएगा, इसको हम किससे डिनोट करेंगे, एच से। और दोनों कोण बनाने वाली बिंदुओं के बीच की दूरी को डी से, इसको डी से डिनोट करेंगे, इसको या इस पूरे को नहीं, दोनों कोण बनाने वाली बिंदुओं के बीच की दूरी को डी से डिनोट करेंगे। और यहाँ पे एक फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं, डी बराबर, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन में क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, डी बराबर h into cot theta one minus cot theta two, cot theta one minus cot theta two. जहां पे आपको एक चीज का ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है इसमें, इसमें आपको ध्यान रखना है कि थीटा वन का जो मान होगा वो हमेशा छोटा होना चाहिए थीटा टू से, क्योंकि कॉट थीटा है ना, तो कॉट थीटा में जितना थीटा का मान छोटा होगा उतना वैल्यू बड़ा आएगा, और बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू घटाएंगे तो मान आपका पॉजिटिव में आएगा, और ऊंचाई है तो ऊंचाई तो आपका नेगेटिव हो ही नहीं सकता है। ठीक है, तो क्या करना है, जो थीटा वन का मान होगा उसको छोटा लेना है, थीटा टू का मान क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। तो आइए इस फॉर्मूला के ऊपर सोल्व करते हैं। तो डी का मान तो दे रखा है इस क्वेश्चन में, कितना दे रखा है, साठ बराबर एच इंटू, तो इसका तो मान निकालना ही है, इंटू कॉट थीटा वन, तो कॉट थीटा वन का मान कितना हो जाएगा आपका, कॉट थीटा वन के जगह रखेंगे तीस डिग्री, तो कॉट तीस का मान रूट थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा, root three. Cot theta तीस डिग्री कॉट तीस का मान root three minus cot theta two, theta two की जगह पैंतालीस तो कॉट पैंतालीस कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। बस क्वेश्चन आपका हो गया solve. Root three minus one इधर गुना में इधर आएगा तो भाग में, तो साठ बट्टा रूट थ्री माइनस वन, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। और जब आप इसका हर परिमेयकरण करिएगा तो साठ तो रहेगा ही ऊपर, नीचे से ऊपर इस वैल्यू को ले जाएंगे तो बीच का साइन चेंज हो जाएगा और बट्टा में इसके वर्गों का अंतर हो जाएगा। दो से काटिएगा, यह कितना वैल्यू आ जाएगा तीस, तो एच का वैल्यू कितना आ गया तीस into root three plus one, तीस into root three plus one. तो एक मेथड आपका यह भी है इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, ठीक है। चलिए आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। नंबर दस क्वेश्चन, सॉरी नंबर दो क्वेश्चन देखिए क्या है। बोला है बिंदु P पर खड़ा एक आदमी एक टावर के शिखर को देख रहा है जो 30 डिग्री का उन्नयन कोण बनाता है। आदमी टावर की ओर कुछ दूर और चलता है और टावर के शिखर से उसका उन्नयन कोण 60 डिग्री हो जाता है। ठीक है, टावर की ओर चल रहा है तो कोण तो बढ़ेगा ही। यदि टावर की ऊंचाई 30 मीटर है तो उसके द्वारा चली गई दूरी। देखिए इस क्वेश्चन में भी दोनों मेथड लगाते हैं। यह आपका टावर हो गया और एक व्यक्ति जो है वह बिंदु P पे खड़ा है, तो हम मान लेते हैं कि यह वाला जो बिंदु है वह बिंदु P है। जब यहाँ से यह टावर के शिखर को देखा है, यही टावर का शिखर है, यहाँ से जब इस पॉइंट से यह टावर के शिखर को देखा है उस समय कोण कितना डिग्री था, उस समय कोण आपका 30 डिग्री था। ठीक है, जब इस पॉइंट से टावर के शिखर को देखा है तो कोण 30 डिग्री। इसके बाद यह टावर की ओर चला है, हम मान लेते हैं कि चलकर यहाँ तक आया, और जब यहाँ से टावर के शिखर को देखा तो अब जो कोण बना है ना, अब जो कोण बना है वह है आपका 60 डिग्री। एंगल बड़ा हुआ है तो क्या करना है आपको, टावर के पास जो बड़ा एंगल होगा उसको टावर के पास बनाइएगा, छोटा एंगल टावर से दूर हो जाएगा। 30 डिग्री से 60 डिग्री। बिंदु पी पर खड़ा एक आदमी टावर के शिखर को देखा जो 30 डिग्री के उन्नयन कोण पर था। आदमी टावर की ओर कुछ दूर चला, मतलब यहाँ से यहाँ तक चला है। अगर इसको ए बी सी से डिनोट करें, ए बी सी से, तो चला है कहाँ से कहाँ तक, पी से लेकर के सी तक चला है। इसी दूरी को हम किससे डिनोट करते हैं, डी से डिनोट करते हैं। कोण बनाने वाली जो दोनों बिंदु है उसके बीच की दूरी को ही हम लोग किससे डिनोट करेंगे, डी से डिनोट करते हैं। अब हमें इस क्वेश्चन में बताना है कि टावर की ऊंचाई अगर 30 मीटर है तो उसके द्वारा चली गई दूरी, तो यह व्यक्ति यहीं से यहाँ तक चला है, इसके द्वारा चली गई दूरी यानी हमें किसका वैल्यू बताना है, डी का। और इसका माप दे रखा है, टावर की ऊंचाई कितना मीटर है, 30 मीटर। टावर की ऊंचाई 30 मीटर है, हमें डी का मान निकालना है। हमने फॉर्मूला क्या बताया अभी आपको, डी बराबर h into cot theta one minus cot theta two, cot theta one minus cot theta two. यहाँ पे आपको क्या करना है, थीटा वन का मान छोटा लेना है थीटा टू, टू से। सोल्व करिए, एच का वैल्यू देख लीजिए कितना है 30, तो एच के जगह लिखिए 30, जो टावर की ऊंचाई होगा वही एच का वैल्यू हो जाएगा, इंटू कॉट थीटा वन यानी कॉट तीस का मान कितना हो जाएगा आपका? रूट तीन हो जाएगा। माइनस कॉट साठ का मान कितना हो जाएगा? वन बाई रूट थ्री हो जाएगा। यही तो होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। थीटा वन के जगह कॉट तीस कॉट तीस का मान रूट तीन, थीटा टू के जगह कॉट साठ कॉट साठ का मान वन बाई रूट थ्री। देखिएगा यहाँ पे तीस है तो तीस, भिन्न का घटाव करिए, रूट थ्री में रूट थ्री से गुना तीन तीन में से एक माइनस करिएगा दो तो दो बट्टा रूट तीन, यही तो आएगा, दो बट्टा रूट तीन इसका कैलकुलेशन। और जब तीस और साठ का कैलकुलेशन रहे, जब तीस और साठ का मामला रहे तो यहाँ का जो कैलकुलेशन होगा वह दो बट्टा रूट तीन भी होगा। डायरेक्ट भी इसको आप कर सकते हैं, ठीक है। अब रूट तीन से अगर इसको काटेंगे कितना हो जाएगा, यह आपका दस रूट तीन हो जाएगा, क्योंकि तीस के लिए दस गुना रूट तीन गुना रूट तीन, एक रूट तीन से एक रूट तीन कैंसिल तो दस रूट तीन, दस रूट तीन में दो से गुना करेंगे कितना हो जाएगा आपका, बीस रूट तीन हो जाएगा। तो बीस रूट तीन मीटर आपका हो जाएगा उस व्यक्ति के द्वारा चली गई दूरी। तो इस क्वेश्चन में क्या किया था इस बार, टावर की ऊंचाई दे रखा था और हम लोगों से पूछा था इस व्यक्ति के द्वारा चली गई दूरी कितना होगा। तो आंसर हमारा इस क्वेश्चन का आपका हो जाएगा बीस रूट तीन। ओके, चलिए अब जो मेथड अभी तक हम लोग सीख रहे थे, जो रेशियो था उस रेशियो की मदद से भी इस क्वेश्चन को सोल्व करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें त्रिभुज ए बी सी का, तो ए बी सी में यह साठ है तो यह कितना होगा, इस वाले एंगल को देखिए यह तीस होगा, ठीक है, यह वाला आपका तीस डिग्री हो जाएगा, यह तो फिक्स है नब्बे। अब क्वेश्चन में क्या है इस बार, साठ डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है हमारे पास, ठीक है, साठ डिग्री के सामने वाली भुजा का माप है हमारे पास। हमें क्या बताना है, तीस डिग्री के सामने वाली भुजा का माप कितना हो जाएगा, साठ डिग्री के सामने वाली भुजा में रूट तीन से भाग करिए तो कितना, दस रूट तीन हो जाएगा, यही तो होगा। साठ डिग्री के सामने वाली भुजा में अगर हम रूट तीन से भाग करते हैं तो तीस डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा। अब चलेंगे पूरे त्रिभुज ए बी पी में, एक एंगल यह वाला हो जाएगा। अगर हम त्रिभुज ए बी पी की बात करें पूरे त्रिभुज की, तो एक तो यह आपका फिक्स है नब्बे, यह तीस, यह पूरा कितना हो जाएगा, यह पूरा आपका हो जाएगा साठ डिग्री, पूरा पूरा का पूरा कितना होगा साठ डिग्री। तो तीस डिग्री के सामने वाली भुजा का माप कितना है तीस, अगर इसी में हम रूट तीन से गुना कर दे तो इससे क्या निकल जाएगा, साठ डिग्री के सामने की भुजा। तीस डिग्री के सामने वाली भुजा में अगर हम रूट तीन से गुना कर देंगे तो साठ डिग्री के सामने की भुजा निकल जाएगा। जबकि इस त्रिभुज में देखिए यह पूरा साठ है, इसके सामने की भुजा कितना है, इसके सामने की भुजा है दस रूट तीन प्लस डी, यही तो है इसके सामने की भुजा, इस कोण के सामने की भुजा यही तो है। और वैसे भी तीस डिग्री के सामने वाली भुजा में रूट तीन से गुना करेंगे तो साठ डिग्री के सामने वाली भुजा का माप निकल जाएगा। अब सोल्व करिए इसको, दस रूट तीन इधर आके तीस रूट तीन में से माइनस होगा तो क्या बचेगा हमारे पास, बीस रूट तीन बचेगा। और इधर क्या है डी, डी क्या माने थे, उसके द्वारा चली गई दूरी या दोनों एंगल बनाने वाले पॉइंट की दूरी। तो इसी का माप हमें इस क्वेश्चन में बताना था। आंसर हमारा क्या होगा इस क्वेश्चन का, आंसर होगा हमारा इस क्वेश्चन का बीस रूट तीन, ठीक है।
चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन में। दोनों मेथड आप समझ चुके हैं। अब अगले क्वेश्चन में आइए, देखिएगा क्वेश्चन के भाषा के हिसाब से अब क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। बोला है एक आदमी एक 100 मीटर ऊंचे टावर, तो एच का वैल्यू दे दिया, एच का वैल्यू कितना है 100 मीटर। शिखर से एक कार को 30 डिग्री के अवनमन कोण पर टावर की ओर चलते देखता है। कुछ देर बाद अवनमन कोण 60 डिग्री हो जाता है। पहले 30 डिग्री था, जब टावर की ओर चला तो 60 डिग्री। आपके मन में फिगर बनना चाहिए। तो इस अवधि में कार के द्वारा चली गई दूरी, यानी हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में, डी का मान बताना है। तो डी बराबर क्या होता है, एच। तो एच यानी कि टावर का ऊंचाई कितना है, 100 मीटर है, into cot theta one minus cot theta two, तो 30 और 60 है, क्या वैल्यू आएगा, cot theta one minus cot theta two का, यही तो आएगा, यही आएगा ना, root three minus one by root three, तो root three minus one by root three का मान टू बाई रूट थ्री आएगा। इतना ही कैलकुलेशन हमें करना है। अगर क्वेश्चन के भाषा को समझ रहे हैं, फिगर आपके दिमाग में बन रहा है, तो हमारा कैलकुलेशन केवल इतना होगा। देखिए एक सौ मीटर ऊंचा टावर हो गया, ठीक है। अब यहाँ से बोला है कि शिखर से एक कार को 30 डिग्री के कोण पे देखा है, कितने डिग्री के कोण पे, 30 डिग्री, यहाँ पे 30 डिग्री कोण। अब यह कार जो है टावर की ओर चला, अब कुछ दूर चलने के बाद फिर इसको कितने डिग्री पे, 60 डिग्री के अवनमन कोण पे देखा। कुछ दूर चलना, कितना दूर चला, इसी को हम एक्स मानेंगे, इसी का वैल्यू हमें इस क्वेश्चन में बताना है, ठीक है। हम चाहे तो जो बेसिक मेथड जो रेशियो है उससे भी बना सकते हैं, या फिर डायरेक्ट फॉर्मूला डी बराबर H into cot theta one minus cot theta two. अब यहाँ पे आंसर हमारा क्या हो जाएगा, दो सौ बट्टा रूट तीन। दो सौ बट्टा रूट तीन ऑप्शन में नहीं है तो हम इसका हर परिमेयकरण कर देंगे, रूट तीन से ऊपर नीचे गुना, ठीक है। जब हम रूट तीन से ऊपर नीचे गुना करेंगे तो ऊपर में वैल्यू क्या होगा, सौ गुने दो दो सौ, दो सौ रूट तीन ऊपर में हो जाएगा, दो सौ रूट तीन ऊपर में आ जाएगा, और नीचे में कितना वैल्यू आ जाएगा आपका, नीचे में रूट तीन गुना रूट तीन यानी कि तीन हो जाएगा। तो दो सौ रूट तीन बट्टा तीन, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ऊपर नीचे समान अंक से गुना करने पर मान में कोई अंतर नहीं आता है, और चूंकि ऑप्शन इस फॉर्म में नहीं था, दो सौ बट्टा रूट तीन के फॉर्म में नहीं था, इस वजह से हमें परिमेयकरण करके इस फॉर्म में लाना पड़ा। तो आंसर आपका विकल्प बी जो है वही आपका विकल्प बी ही होगा ना, हाँ विकल्प बी आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अब आइए इस क्वेश्चन के भाषा को पहचानिए। बोला है जब सूरज का उन्नयन कोण 30 डिग्री से 60 डिग्री हो जाता है तब एक खंभे की छाया 5 मीटर कम हो जाती है। 30 से 60, 5 मीटर कम, यानी d का वैल्यू इस क्वेश्चन में दे रखा है 5, d बराबर h into cot theta one minus cot theta two, यानी दो बट्टा रूट तीन, क्योंकि थीटा का वैल्यू देख लीजिए कितना है 30 और 60। बस क्वेश्चन हमारा हो गया सोल्व। कितना हो जाएगा ये आपका पाँच रूट तीन बट्टा दो, यही तो होगा, पाँच रूट तीन बट्टा दो, रूट तीन से पाँच में गुना पाँच रूट तीन दो गुना में इधर आएगा तो भाग में, यही वैल्यू आपका किसका हो जाएगा, यही वैल्यू आपका एच का हो जाएगा, पाँच रूट तीन बट्टा दो, दो यानी कि विकल्प ए, ठीक है। चलिए दोनों एंगल बनाने वाले बिंदुओं के बीच की दूरी बोला है पाँच मीटर कम हो जाता है, तो आंसर हमारा यही होगा। चलिए तो आज के लिए इतना ही हम लोग रखेंगे। दो टाइप के क्वेश्चन को हम लोग आज देखे हैं, टाइप वन और टाइप थ्री, और टाइप टू के जो क्वेश्चन था उसको हम लोग थ्योरी के साथ ही देखे थे। तो आज के लिए इतना ही।